Dev next level.
नमस्ते, मैं हूं देव, आपका म्यूजिक इंस्ट्रक्टर। आज हम बात करने वाले हैं SATURATION के बारे में। वोकल्स के ऊपर मैं 99.9% हमेशा लगाता हूं। मेरा बहुत फेवरेट इफेक्ट है जो मैं अलग-अलग वीएसटी से लगाता हूं, जो आज भी हम देखेंगे। पहले हमें ये पता लग जाए कि SATURATION एग्जैक्टली चीज़ क्या होती है। बहुत सिंपल, बहुत ईजी, बहुत जल्दी बताऊंगा। SATURATION मीन्स के थोड़े harmonics ऐड करना, जिसको हम बहुत बार बोलते हैं harmonics एक्साइटेशन या waarmth ऐड करना, या कभी-कभी आप ये वर्ड सुनते होंगे डिस्टॉर्शन। अब डिस्टॉर्शन क्या SATURATION है या कुछ और है, उसके ऊपर भी हम अभी डिस्कस करेंगे। अ, अगर हम हार्डवेयर एमुलेशन की बात करते हैं वीएसटीज़ के अंदर या जस्ट एनालॉग गियर की बात करते हैं तो we have tape, then transistor, tube, circuit, ऐसी बहुत सारी और अलग-अलग चीज़ें हैं जिसके थ्रू जब सिग्नल पास होता है तो harmonics ऐड होते हैं, फ्रीक्वेंसी थोड़ी ऐड होती है। वो क्या चीज़ होती है हम अभी वो भी देखने वाले हैं। दूसरा क्वेश्चन जो भी हमने आ, मैंने भी बोला वो ये है कि क्या SATURATION और डिस्टॉर्शन दो अलग चीज़ें हैं? इसका जवाब येस भी है और नो भी है। कैसे? SATURATION अगर बहुत ज़्यादा बढ़ा दी जाए तो डिस्टॉर्शन हो सकती है, which we know excess of everything is bad, but ये ज़रूरी नहीं है कि डिस्टॉर्शन सिर्फ SATURATION से ही हो। और भी बहुत सारी चीज़ें हैं ऑडियो इंजीनियरिंग में जो SATURATION सॉरी डिस्टॉर्शन क्रिएट कर सकते हैं। फॉर एग्जांपल क्लिपिंग, अगर आपका ऑडियो क्लिप कर रहा है तो भी वो एक अलग तरह से डिस्टॉर्ट हो सकता है, राइट। तो चलिए यहाँ पर हम चलते हैं सॉफ्टवेयर के अंदर, और मेरा एक गाना आया था दुख ना आवे, जो आर नेत पाजी ने गाया था और मेरा म्यूज़िक था वही आपको ऑलरेडी मालूम भी है, जो मुझे इंस्टाग्राम पे फॉलो करते हैं। वो एक ही दिन में ऑडियो बनी, उसी दिन रिकॉर्ड हुई, उसी दिन वीडियो एडिट हुई और उसी दिन शाम को वो अपलोड भी हो गई थी। दुख ना आवे आर नेत पाजी का। आइए सुनते हैं।
ਇੱਕੋ ਅਹਿਸਾਨ ਨੀ ਤੂੰ ਕਰੀਂ ਸਰਕਾਰੇ, ਪੁੱਤਾਂ ਦੀਆਂ ਕੁਰਬਾਨੀਆਂ ਦਾ ਦੁੱਖ ਨਾ ਹੋਵੇ। ਇੱਕੋ ਅਹਿਸਾਨ ਨੀ ਤੂੰ ਕਰੀਂ ਸਰਕਾਰੇ, ਪੁੱਤਾਂ ਦੀਆਂ ਕੁਰਬਾਨੀਆਂ ਦਾ ਦੁੱਖ ਨਾ ਹੋਵੇ।
ओके, बहुत अच्छी आवाज़ है पाजी की। तो चलिए जल्दी से पहले मैं आपको एक SATURATION एग्जैक्ट क्या चीज़ है वो दिखाता हूँ, फिर मैं दिखाऊंगा वोकल के ऊपर लगाते। तो मैंने यहाँ पर सिट्रस लिया है और यहाँ पर हम जाते हैं, बाय डिफ़ॉल्ट मैं ले लेता हूँ एक बेसिक साइन सिग्नल मेरे पास आ गया है, राइट। तो अब मैं क्या करता हूँ, मैं इसे ले जाता हूँ एक कहीं भी ले जाते हैं, चलिए दो नंबर में ले गए। दो नंबर मिक्सर चैनल में आप देखेंगे तो मैंने यहाँ पर एक SATURATION नॉब ले रखा है जो कि एक फ्री वीएसटी है। और अगर मैं आगे लेके जाऊँ, तीन नंबर के अंदर मैंने वेव शेपर ले रखा है, चार नंबर के अंदर मैंने ब्लड ओवरड्राइव ले रखा है। तो मैंने अलग अलग क्यों ले रखे हैं ताकि आपको मैं बता सकूं कि एक्सटर्नल प्लगइन हो चाहे इंटरनल प्लगइन हो, आपके टेस्ट के ऊपर, आपकी प्रैक्टिस के ऊपर और आपके कानों के ऊपर डिपेंड करता है कि आप किस तरह की SATURATION या डिस्टॉर्शन या हार्मोनिक एक्साइट करना चाहते हैं। तो चलिए यहाँ पर हम इसे ले जाते हैं, सॉरी इधर वेव शेपर। तो सबसे पहले मैं देखता हूं कि जो मेरा सिग्नल है मैंने सिंगल रखा, एक सिंगल नोट रखा है और सिंगल नोट पे देखते हैं कि यहाँ पर मुझे क्या दिखाई देता है और सुनाई देता है।
ਇੱਕੋ।
ओह sorry sorry sorry, this one. अब आपने यहाँ पर देखा मुझे एक सिंगल लाइन यहाँ पर नजर आ रही है। वो चीज़ क्या है, उसे हम बोलेंगे फंडामेंटल फ्रीक्वेंसी। अगर मैं एग्जैक्ट उसके ऊपर ले जाऊं तो हिंट पैनल में वो दिखा रहा है 1054 हर्ट्ज, तकरीबन वो 1050 हर्ट्ज के अराउंड की वो एक सिंगल फंडामेंटल फ्रीक्वेंसी है उस साइन वेव की। मैं क्या करता हूं, मैं उसे थोड़े से harmonics ऐड करता हूं। तो मैंने EQ से पहले एक वेव शेपर ले लिया। मैं जैसे जैसे इसे धीरे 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 बढ़ाता जाऊंगा, आप यहाँ पर देखिएगा उसकी हार्मोनिक वैल्यू, उसके अंदर जो एक्स्ट्रा फ्रीक्वेंसीज ऐड होनी शुरू हो जाएंगी, तो आपको पता लग जाएगा एग्जैक्टली SATURATION होती क्या चीज़ है। देखिए सिंगल, मैं यहाँ से बढ़ाऊंगा, इसमें लूप कर लेता हूँ। तो आप देख रहे हैं जैसे जैसे मैं उसे बढ़ाता गया उसकी थोड़ी सी जो है टोनल क्वालिटी चेंज हो गई, उसकी टोन में फ़र्क आ गया। सुर एग्जैक्टली वहीं का वहीं है। और आप विजुअली भी देख सकते हैं कि यहाँ पर एक सिंगल फंडामेंटल फ्रीक्वेंसी थी, लेकिन साथ और भी फ्रीक्वेंसीज ऐड हो गई हैं। तो वो क्या ऐड हुई हैं, harmonics, इस चीज़ को कहते हैं, राइट। चलिए अब मैं क्या करता हूँ, मैं इसे वापस राइट क्लिक करता हूँ और बाय डिफ़ॉल्ट जहाँ था ये हो गया। चलिए मैं इसको ले जाता हूँ दो नंबर में और यहाँ पर है मेरे पास, अब मैं ये वाला EQ खोलता हूँ। ओके, एग्जैक्टली वही एक फंडामेंटल फ्रीक्वेंसी और साथ में मैंने ले लिया एक SATURATION नॉब जो कि एक फ्री वीएसटी है सॉफ्ट ट्यूब का, अ, जिसके लिए आपको अ, उसके ऊपर अपना अकाउंट बनाना पड़ेगा और आई लॉक के ऊपर भी अपना अकाउंट बनाना पड़ेगा। बट आपको आई लॉक की डिवाइस नहीं चाहिए, आप इंटरनेट पर थोड़ा बहुत सर्च करेंगे तो आपको पता लग जाएगा। अब देखिए मैं जैसे जैसे ये धीरे धीरे बढ़ाता जाऊंगा तो देखिए किस तरह से वहाँ पर harmonics ऐड होंगे। हमें यहाँ पर एक और चीज़ दी गई है कि न्यूट्रल, ताकि वो रहे। अगर मैं इसे लो कर दूँ तो मेरी जो हाई फ्रीक्वेंसी है वो इंटैक्ट रहेंगी, उसको वो नहीं टच करेगा। अगर मैं यहाँ कर देता हूँ तो मेरी लो फ्रीक्वेंसीज इंटैक्ट रहेंगी कि उनको वो टच नहीं करेगा, उस पर्टिकुलर स्पेक्ट्रम के अंदर वो harmonics फ्रीक्वेंसीज ऐड नहीं करेगा। तो आइए हम देखते हैं सिंगल फंडामेंटल फ्रीक्वेंसी। आप देख रहे हैं यहाँ कहीं पे धीरे धीरे ऐड होता है, लेकिन यहाँ कहीं एक पहला स्वीट स्पॉट काइंड ऑफ आता है जहाँ से साउंड में फ़र्क आता है। हेडफोन या मॉनिटर्स में ये लेक्चर देखिए प्लीज़। देखिएगा यहाँ पे बहुत मैं धीरे धीरे बढ़ाता जाऊंगा और एक टाइम पे जाके उसकी टोन चेंज हो जाएगी।
अब ये बहुत सारी फ्रीक्वेंसीज तो ऐड हो गई हैं, लेकिन कुछ और ही बन गया है। ये क्या हुआ? डिस्टॉर्शन। क्यों? मैंने पहले ही कहा था excess of everything is bad. तो आइए, हमें एक आइडिया तो हो ही गया है, वापस नीचे जाते हैं। सिर्फ मुझे आपको एक हल्का आइडिया देना था कि SATURATION क्या चीज़ होती है और मैं वोकल्स पे क्यों यूज़ करता हूँ। देखिए, एक पर्टिकुलर वोकल स्पेक्ट्रम के अंदर एक मेरा सिंगर गाता है, अगर वो बहुत हाई गा रहा है तो ठीक है, हायर फ्रीक्वेंसीज की साइड ज़्यादा होंगी। अगर वो कुछ लो गा रहा है, कोई गज़ल टाइप है कि रूठ के हमसे कभी जब चले जाओ, तो ऑब्वियसली वो लोअर साइड पे, मिड साइड पे थोड़ा होगा। अगर वो बहुत कोई हाई गा रहा है, जैसे इनकी हम देखते हैं कि कहाँ
ਇੱਕੋ ਅਹਿਸਾਨ ਨੀ ਤੂੰ
तररा रे तररा, तो मिड हाई वगैरह कहीं सेंटर में है। तो आइए अब मैं धीरे धीरे इसमें जब harmonics ऐड करूंगा, थोड़ी थोड़ी मैं बूस्ट करूंगा, थोड़ी फ्रीक्वेंसीज ऐड करूंगा, तो ऐसे लगेगा वो निखर के आ गया है। और अगर पूरे मिक्स के अंदर मैं लगाऊंगा तो आपको लगेगा कि हाँ पर्दे के पीछे थी, वो हल्का सा पर्दा साइड होके वोकल्स थोड़ी सी बाहर आ गई हैं, जो कि आप कहेंगे कि हम तो वॉल्यूम से भी उठा सकते थे, या मैंने यहाँ पर थोड़ा वॉल्यूम डाउन किया है सो that मैंने हेडरूम छोड़ रखा है। <clears throat> वॉल्यूम से भी कर सकते हैं, कंप्रेशन से भी कर सकते हैं, वो डायनामिक्स का पार्ट हुआ। डायनामिक्स में हम सिर्फ वॉल्यूम की बात करेंगे या हम harmonics की बात कर रहे हैं। तो मैं इसको क्या करता हूँ, मैं ले गया दो नंबर में, ठीक है। और SATURATION नॉब जो मेरी फ्री है उसे मैंने बंद रखा। हम अभी फ्री वाले जो स्टॉक प्लगइन है एफ एल स्टूडियो का, उसके ऊपर भी करके देखेंगे। ये मेरे विंडोज़ वाले लैपटॉप के अंदर ये सॉफ्टट्यूब है। मेरा जो स्टूडियो का मैक है वहाँ ये नहीं है, तो वहाँ मैं वेव शेपर वगैरह यूज़ करता हूँ। आप एक्सटर्नल भी यूज़ कर सकते हैं, अ, कोई टेप एमुलेशन वगैरह अगर आ रहे हों, या कोई और आपको कोई भी SATURATION टी रैक्स का हो या फैब फिल्टर का सैटर्न हो, अम, आप कोई जे थर्टी सेवन करके वेव्स का होता है, वो एमुलेशन है, एग्जैक्टली उस सर्किटरी को वन ज़ीरो वन ज़ीरो में कन्वर्ट किया हुआ है डिजिटली। तो आप अपने टेस्ट के हिसाब से और कान आपके कैसे, कौन सा पसंद करते हैं, आपके कान को कौन सी SATURATION ज़्यादा पसंद आ रही है। ओजोन बहुत लोगों ने यूज़ किया है, वहाँ अगर आप नीचे क्लिक करें तो वहाँ आता है डायोड, ट्रायोड, वो अलग अलग ऑप्शंस आती हैं ना, वो एग्जैक्टली यही होती है। तो आइए हम धीरे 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 बढ़ाएंगे और आप देखिएगा सटल फ़र्क आएगा, लेकिन बहुत अच्छा, बहुत ही क्लीन आपको लगेगा। हाँ, थोड़ी एनर्जी एनहेंस हो गई मेरी वोकल में। मैं इसको लूप कर लेता हूँ।
ਇੱਕੋ ਅਹਿਸਾਨ ਨੀ ਤੂੰ ਕਰੀਂ ਸਰਕਾਰੇ ਪੁੱਤਾਂ ਦੀਆਂ ਕੁਰਬਾਨੀਆਂ ਦਾ ਦੁੱਖ ਨਾ ਹੋਵੇ। ਇੱਕੋ ਅਹਿਸਾਨ ਨੀ ਤੂੰ ਕਰੀਂ ਸਰਕਾਰੇ ਪੁੱਤਾਂ ਦੀਆਂ ਕੁਰਬਾਨੀਆਂ ਦਾ ਦੁੱਖ ਨਾ ਹੋਵੇ। ਇੱਕੋ ਅਹਿਸਾਨ ਨੀ ਤੂੰ ਕਰੀਂ ਸਰਕਾਰੇ ਪੁੱਤਾਂ ਦੀਆਂ ਕੁਰਬਾਨੀਆਂ ਦਾ ਦੁੱਖ ਨਾ ਹੋਵੇ। ਇੱਕੋ ਅਹਿਸਾਨ ਨੀ ਤੂੰ ਕਰੀਂ ਸਰਕਾਰੇ ਪੁੱਤਾਂ ਦੀਆਂ ਕੁਰਬਾਨੀਆਂ ਦਾ ਦੁੱਖ ਨਾ ਹੋਵੇ। ਇੱਕੋ ਅਹਿਸਾਨ ਨੀ ਤੂੰ ਕਰੀਂ ਸਰਕਾਰੇ ਪੁੱਤਾਂ ਦੀਆਂ ਕੁਰਬਾਨੀਆਂ ਦਾ ਦੁੱਖ ਨਾ ਹੋਵੇ। ਇੱਕੋ ਅਹਿਸਾਨ ਨੀ ਤੂੰ ਕਰੀਂ ਸਰਕਾਰੇ ਪੁੱਤਾਂ ਦੀਆਂ ਕੁਰਬਾਨੀਆਂ ਦਾ।
अब हमने देखा, मैंने धीरे धीरे बूस्ट किया। सबसे पहले हम क्या देखेंगे, ऑन ऑफ करके देखते हैं। SATURATION नॉब को मैं कर रहा हूँ ऑफ,
ਇੱਕੋ ਅਹਿਸਾਨ ਨੀ ਤੂੰ ਕਰੀਂ ਸਰਕਾਰੇ ਪੁੱਤਾਂ ਦੀਆਂ ਕੁਰਬਾਨੀਆਂ ਦਾ ਦੁੱਖ ਨਾ ਹੋਵੇ। ਇੱਕੋ ਅਹਿਸਾਨ ਨੀ ਤੂੰ ਕਰੀਂ ਸਰਕਾਰੇ ਪੁੱਤਾਂ ਦੀਆਂ ਕੁਰਬਾਨੀਆਂ ਦਾ ਦੁੱਖ ਨਾ ਹੋਵੇ। ਇੱਕੋ ਅਹਿਸਾਨ ਨੀ ਤੂੰ ਕਰੀਂ ਸਰਕਾਰੇ ਪੁੱਤਾਂ ਦੀਆਂ ਕੁਰਬਾਨੀਆਂ ਦਾ ਦੁੱਖ ਨਾ ਹੋਵੇ। ਇੱਕੋ ਅਹਿਸਾਨ ਨੀ ਤੂੰ ਕਰੀਂ ਸਰਕਾਰੇ ਪੁੱਤਾਂ ਦੀਆਂ ਕੁਰਬਾਨੀਆਂ ਦਾ ਦੁੱਖ ਨਾ ਹੋਵੇ।
आप देख रहे हैं कि किस तरह से फ्लरिश हो गया है, लेकिन आपको साथ में ये भी लगा होगा कि थोड़ा सा वॉल्यूम बढ़ गया है। क्यों? परसीव्ड लाउडनेस, कोई भी चीज़ लगती है तो परसीव्ड लाउडनेस बढ़ती है, इसलिए हमने क्या दिखा है, तो यहाँ से हम जाके जो है वो थोड़ा थोड़ा हम साथ में सुन सुन के मेरा परसीव्ड लाउडनेस बढ़ गई है तो मैं थोड़ा उसका यहाँ से वॉल्यूम डाउन कर लूँ, तो मैंने इसलिए एक डेढ़ जी बी यहाँ से डाउन कर लिया, राइट। अब हम क्या करते हैं, इसको मैं ले जाता हूँ एक अलग नंबर में, यहाँ पर वेव शेपर के साथ भी देख लेते हैं कि क्या चीज़ करता है। ओके,
ਇੱਕੋ ਅਹਿਸਾਨ ਨੀ ਤੂੰ ਕਰੀਂ ਸਰਕਾਰੇ ਪੁੱਤਾਂ ਦੀਆਂ ਕੁਰਬਾਨੀਆਂ ਦਾ ਦੁੱਖ ਨਾ ਹੋਵੇ। ਇੱਕੋ ਅਹਿਸਾਨ ਨੀ ਤੂੰ ਕਰੀਂ ਸਰਕਾਰੇ ਪੁੱਤਾਂ ਦੀਆਂ ਕੁਰਬਾਨੀਆਂ ਦਾ ਦੁੱਖ ਨਾ ਹੋਵੇ। ਇੱਕੋ ਅਹਿਸਾਨ ਨੀ ਤੂੰ ਕਰੀਂ ਸਰਕਾਰੇ ਪੁੱਤਾਂ ਦੀਆਂ ਕੁਰਬਾਨੀਆਂ ਦਾ ਦੁੱਖ ਨਾ ਹੋਵੇ। ਇੱਕੋ ਅਹਿਸਾਨ ਨੀ ਤੂੰ ਕਰੀਂ ਸਰਕਾਰੇ ਪੁੱਤਾਂ ਦੀਆਂ ਕੁਰਬਾਨੀਆਂ ਦਾ ਦੁੱਖ ਨਾ ਹੋਵੇ। ਇੱਕੋ ਅਹਿਸਾਨ ਨੀ ਤੂੰ ਕਰੀਂ ਸਰਕਾਰੇ ਪੁੱਤਾਂ ਦੀਆਂ ਕੁਰਬਾਨੀਆਂ ਦਾ।
तो आप देख रहे हैं कितना क्लीन, कितना फ्रंट पे आ जाता है। तो अगर आपके नीचे ड्रम्स चल रहा है, कोई एक सी, और सेक्शन चल रहा है और आप अच्छा क्लीन मिक्स किया हुआ है, तो सिर्फ SATURATION से आप देखेंगे कि हाँ आपके जो वोकल है एकदम स्टैंड आउट हो गए हैं। अब हम बात करते हैं जो मैंने सबसे पहले कहा था, excess of everything is bad, यानी SATURATION अगर ज़्यादा बढ़ा देंगे तो डिस्टॉर्शन की तरफ चल पड़ेगी। आइए देखते हैं किस तरह से। डबल क्लिक और मैं ले गया सेकंड नंबर में, यहाँ पर ठीक है हमारे पास है SATURATION नॉब। आइए मैं धीरे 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 इसे बढ़ाता जाऊंगा, आपको लगता रहेगा बहुत अच्छी आवाज़ हो रही है, ठीक है, स्टैंड आउट हो रही है, बहुत अ, अच्छी फ्रीक्वेंसीज ऐड हो रही हैं, एकदम बूस्ट हो रहा है। एक पर्टिकुलर टाइम पे जाके वो डिस्टॉर्ट होनी शुरू हो जाएगी और आप कहेंगे नहीं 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 ये ओवर हो गया, ये रहने दीजिए। देखिए किस तरह से।
ਇੱਕੋ ਅਹਿਸਾਨ ਨੀ ਤੂੰ ਕਰੀਂ ਸਰਕਾਰੇ ਪੁੱਤਾਂ ਦੀਆਂ ਕੁਰਬਾਨੀਆਂ ਦਾ ਦੁੱਖ ਨਾ ਹੋਵੇ। ਇੱਕੋ ਅਹਿਸਾਨ ਨੀ ਤੂੰ ਕਰੀਂ ਸਰਕਾਰੇ ਪੁੱਤਾਂ ਦੀਆਂ ਕੁਰਬਾਨੀਆਂ ਦਾ ਦੁੱਖ ਨਾ ਹੋਵੇ। ਇੱਕੋ ਅਹਿਸਾਨ ਨੀ ਤੂੰ ਕਰੀਂ ਸਰਕਾਰੇ ਪੁੱਤਾਂ ਦੀਆਂ ਕੁਰਬਾਨੀਆਂ ਦਾ ਦੁੱਖ ਨਾ ਹੋਵੇ। ਇੱਕੋ ਅਹਿਸਾਨ ਨੀ ਤੂੰ ਕਰੀਂ ਸਰਕਾਰੇ ਪੁੱਤਾਂ ਦੀਆਂ ਕੁਰਬਾਨੀਆਂ ਦਾ ਦੁੱਖ ਨਾ ਹੋਵੇ। ਇੱਕੋ ਅਹਿਸਾਨ ਨੀ ਤੂੰ ਕਰੀਂ ਸਰਕਾਰੇ ਪੁੱਤਾਂ ਦੀਆਂ ਕੁਰਬਾਨੀਆਂ ਦਾ ਦੁੱਖ ਨਾ ਹੋਵੇ। ਇੱਕੋ ਅਹਿਸਾਨ ਨੀ ਤੂੰ ਕਰੀਂ ਸਰਕਾਰੇ ਪੁੱਤਾਂ ਦੀਆਂ ਕੁਰਬਾਨੀਆਂ ਦਾ ਦੁੱਖ ਨਾ।
तो ये फटी फटी जो आवाज़ आ रही है क्या हुआ, डिस्टॉर्ट हो गई, राइट। क्यों? क्योंकि बहुत सारी harmonics ऐड हो गई हैं, बहुत सारी फ्रीक्वेंसीज ऐड हो गई हैं, तो इतनी ऐड नहीं करनी है। लेकिन क्या ये हार्ड एंड फास्ट रूल है कि ये हम नहीं करेंगे। ऑब्वियसली जो लिरिकल सॉन्ग है उसके अंदर हम नहीं करेंगे 90 परसेंट, लेकिन फॉर एन इफेक्ट कुछ एक ब्यूटीफाई के लिए हम हुक पे कर सकते हैं। मैं आपको एक एग्जाम्पल दिखाता हूँ, बहुत बढ़िया। ये सॉन्ग है द वीकेंड का, कॉल आउट माई नेम। अब देखिएगा हुक के ऊपर कितनी ओवर सैचुरेट हो जाएगी वोकल, आपको सुनेगा भी नहीं कॉल आउट माई नेम, और देखिए किस तरह से आवाज़ आएगी। तो मैं ज़्यादा देर ये नहीं चला सकता, कॉपीराइट इशू हो सकता है, ये जाके ज़रूर सुनिएगा हुक के ऊपर। वैसे ही पूरे गाने के अंदर वीकेंड ने थोड़ी थोड़ी SATURATION, एक बिल्कुल जो एक उसका स्वीट ब्रिम है वहाँ पर टच किया हुआ है, उसके बाद वो बहुत ज़्यादा डिस्टॉर्शन की तरफ हो जाएगा जब हुक आती है। तो आज आपको पता लग गया है कि SATURATION क्या चीज़ करता है। मैं यहाँ पर जाता हूँ और चलिए मैं चार नंबर में जाता हूँ और वहाँ हमारे पास है ब्लड ओवर ड्राइव। ये मैं किसी और दिन बताऊंगा कि प्री पोस्ट वगैरह क्या है। सिर्फ आपको देखिए हल्का सा कलर है, कलर आपको जहाँ भी वर्ड आए मतलब कि वो SATURATION है। harmonics, कलर, SATURATION, हम मोबाइल से तस्वीर भी खींचते हैं तो उसमें भी एक वर्ड होता है SATURATION. आप कम करते जाते हैं तो ब्लैक एंड वाइट होती जाती है, ज़्यादा तरफ ले जाते हैं तो बहुत सारे कलर ऐड होने शुरू हो जाते हैं। सेम harmonics ऐड हो रहे हैं, बहुत सारी फ्रिक्वेंसीज ऐड हो रही हैं, अगर हम उस हिसाब से उसे देखें एज अ लेमैन, राइट। चलिए अब इसको हम प्रीएम्प थोड़ा सा इसका बढ़ा के देखते हैं।
ਇੱਕੋ ਅਹਿਸਾਨ ਨੀ ਤੂੰ ਕਰੀਂ ਸਰਕਾਰੇ ਪੁੱਤਾਂ ਦੀਆਂ ਕੁਰਬਾਨੀਆਂ ਦਾ ਦੁੱਖ ਨਾ ਹੋਵੇ। ਇੱਕੋ ਅਹਿਸਾਨ ਨੀ ਤੂੰ ਕਰੀਂ ਸਰਕਾਰੇ ਪੁੱਤਾਂ ਦੀਆਂ ਕੁਰਬਾਨੀਆਂ ਦਾ ਦੁੱਖ ਨਾ ਹੋਵੇ। ਇੱਕੋ ਅਹਿਸਾਨ ਨੀ ਤੂੰ ਕਰੀਂ ਸਰਕਾਰੇ।
कॉल आउट माय नेਮ हो गया। तो बहुत सटल, हमें हल्के हल्के waarmth ऐड करनी है और ये स्नेयर के ऊपर बहुत अच्छा काम करता है। अगर एट ओ एट्स हैं बहुत अच्छा काम करता है। तो ये हमारा YouTube, YouTube dot com slash Dev next level, subscribe कीजिए इस चैनल को। बहुत सारे और लेक्चर्स वगैरह और गाने और रैप सॉन्ग्स वगैरह आ रहे हैं। मास्टर क्लास आई थी फैब फिल्टर की और अकूस्टिक ट्रीटमेंट की, और अभी हमने कल ही एक और लेक्चर डाला था, टू मिनट ट्यूटोरियल भी कभी कभी याद आ जाता है तो डाल देते हैं। Instagram dot com slash Dev next level से ज़रूर फॉलो कीजिए, मेरे सारे अपडेट्स यहीं पर आते हैं। Dev Next Level फेसबुक, इसे भी ज़रूर लाइक कीजिए मेरे पेज को, और स्पॉटिफाई पे जाकर ज़रूर सुनिए, Dev Next Level सर्च कीजिए, बहुत सारे गाने हैं। क्योंकि यूट्यूब पे आप डेफिनेटली आप बहुत सारे लोग मुझे सपोर्ट करते हैं, बट मैं चाहूँगा कि आप स्पॉटिफाई पे भी ज़रूर जाइए और वहाँ से प्लेस बढ़ाइए। तो मिलते हैं किसी और लेक्चर में, तब तक के लिए Dev next level signing out, नमस्ते।
Next level.